खिचड़ी हमेशा हमें अपने मम्मी के हाथ का ही सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, है ना? और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ वही माँ के हाथों के स्वाद वाली खिचड़ी की रेसिपी, पर ढाबे वाले ट्विस्ट के साथ।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Masala moong dal khichdi बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप मूंग की दाल ली है। दाल को हम एक बर्तन में डाल देंगे और बराबर मात्रा में चावल ले लेंगे। चावल आप छोटे वाले इस्तेमाल करें, उससे खिचड़ी ज़्यादा अच्छी बनती है। आप चाहिए तो चावल दाल की क्वांटिटी अपने हिसाब से भी ले सकते हैं। मैं इसे हमेशा बराबर मात्रा में ही लेती हूँ। अब हम क्या करेंगे, इसे पानी से धो लेंगे। तो पानी में भिगो के नहीं रखना है, बस इसके ऊपर पानी डालें, दो तीन बार नल के नीचे इसे अच्छे से वॉश कर ले और उसके बाद इसे रख दे। अब हम चलते हैं खिचड़ी बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे गैस पे मैंने प्रेशर कुकर पैन गरम किया है। इसमें हम डाल देंगे तीन बड़े चम्मच तेल और इसके साथ हम इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाल देंगे। आप चाहिए तो सिर्फ तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हम इसमें दो तेज़पत्ता डाल देंगे, एक इंच हम इसमें दालचीनी डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच से थोड़ा सा कम हम इसमें जीरा डाल देंगे और इसके साथ हम इसमें दो बड़े या फिर छोटे हरी मिर्च जितना आपको पसंद है तीखा उसके हिसाब से आप इसमें डाल दें। हरा मिर्च इसमें अच्छा फ्लेवर लेके आता है। करी पत्ता डाल देंगे। करी पत्ता इसमें ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो स्किप करें। इन सबको हल्का सा भून लें। जैसे ही ये जीरा वगैरह पक जाएगा हम इसमें डाल देंगे सब्जियां। तो सब्जियां में मैंने यहाँ पे ये सारी चीज़ें पहले से काट के रखी है। तो यहाँ पे मैंने ये प्याज रखा है, यहाँ पे French beans, गाजर लिया है मैंने, हरा मटर, गोभी और टमाटर लिया है। सब्जी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा या अपने पसंद की सब्जी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये दो प्याज डाला मैंने। प्याज को पहले हम भून लेंगे, उसके बाद बाकी की सब्जियों को डालेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और जैसे ही प्याज का कलर जो है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो एक छोटी चम्मच हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसे ऐसे आठ से दस सेकंड के लिए हम भून लेंगे। जैसे ये थोड़ा सा पक जाएगा हम इसमें सब्जियां डाल देंगे। तो टमाटर छोड़ के बाकी सारी सब्जियां आप एक साथ ही डाल दें। जैसा कि मैंने बताया कि खिचड़ी में सब्जियां आप अपने पसंद से डालें, जो सब्जी आपको पसंद है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। खिचड़ी बहुत ही हेल्दी होता है तो सब्जियां यूज़ करने में कोई भी नुकसान नहीं है। आप इसमें पालक भी डाल सकते हैं और आप इसमें बैंगन भी डाल सकते हैं। तो सब्जियों को हम यहाँ पे दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। सब्जियों को तो हमें प्रेशर कुकर में पकाना ही है, तो यहाँ पे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। बस दो मिनट के लिए ऐसे भून लें और इसके बाद हम इसमें टमाटर डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। मिला दें इसे। टमाटर डालने के बाद हम इसे आधे मिनट के लिए और भुनेंगे और इसके बाद हम इसमें चावल दाल जो हमने धो के रखा है वो डाल देंगे। बस हो गई हमारी खिचड़ी की तैयारी। तो यहाँ पे टमाटर जो है वो थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है, ये देखिए। तो अब हम इसमें डाल देंगे चावल और दाल। तो चावल दाल हमने पहले से धो के रखा था, ये इसमें डाल दें। इसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी ऐड करने के पहले ना थोड़ा सा आप इसे ऐसे हाई फ्लेम पे हल्का सा सेक लें, इससे खिचड़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो बस हमने इसे पंद्रह सेकंड के लिए ऐसे भून लिया है।
अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी हमने जितना चावल दाल इस्तेमाल किया है उसका तीन गुना इस्तेमाल करना है। तो हमने यहाँ पे एक कप चावल, एक कप दाल लिया था, मतलब दो कप टोटल हुए। तो पानी हमें छः कप इस्तेमाल करना है। अगर आपको गाढ़ी खिचड़ी पसंद है तो पानी जो है वो पाँच कप ही डालें। तीन गुना पानी डालने के बाद भी अगर आपकी खिचड़ी जो है वो पकने के बाद गाढ़ी लग रही है तो आप उसमें गर्म पानी मिक्स करके उसकी कंसिस्टेंसी जो है वो थोड़ी पतली कर सकते हैं आप। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे, स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देंगे और इसके बाद इन सबको मिला देंगे। तो यहाँ पे आपको देखने में लग रहा होगा कि पानी ज़्यादा है, लेकिन पानी एकदम परफेक्ट है। जब भी आप खिचड़ी बनाएं तो चावल दाल की मात्रा बराबर रखें और पानी उसका तीन गुना इस्तेमाल करें। एक चम्मच मैं यहाँ पे घी डाल देती हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। मिला दें इसे अच्छे से। और अब हमें कुछ भी नहीं करना है, प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करना है और मीडियम फ्लेम पे दो सीटी आने तक उबाल लेनी है। दो सीटी से ज़्यादा नहीं लगाएं, नहीं तो ये ओवर कुक हो जाएगा, यानी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे ढक्कन को बंद किया, सीटी लगा दिया मैंने। पहली सीटी लगी और इसके बाद ये दूसरी सीटी। गैस को बंद कर दे और खुद ही ठंडा हो जाने के लिए छोड़ दें। जब ये खुद से ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही हम प्रेशर कुकर को ओपन करेंगे। तो यहाँ पे प्रेशर कुकर ठंडा हो चुका है, हम इसे सावधानी से खोल लेंगे और ये हमारी खिचड़ी जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए एकदम परफेक्ट है ना, ऊपर से पानी वगैरह कुछ भी नहीं मिक्स करना है। अगर आपको लग रहा है कि खिचड़ी गाढ़ी है तो आप इसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन तीन गुना पानी में खिचड़ी जो है वो एकदम बराबर बनती है जैसा खाने के लिए हमें चाहिए। तो ये हमारी सुपर टेस्टी और हेल्दी खिचड़ी बन के तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म दही के साथ, पापड़ के साथ और अचार के साथ सर्व करें। तो यहाँ हो गया ये नॉर्मल खिचड़ी जो हमने हेल्दी तरीके से बनाया है। लेकिन अगर आपको ऐसे मसाला वाला या थोड़े तड़के वाला खिचड़ी चाहिए ना, तो आप एक बर्तन में घी गरम करें और घी में डाल दें ढेर सारा बारीक कटा हुआ लहसुन। तो ढाबा में जो खिचड़ी मिलता है ना वो ऐसे ही बनता है, उसमें ज़्यादा लहसुन डाला जाता है घी में। लहसुन को पका ले जब तक वो ब्राउन हो जाए, फिर हम इसमें लाल मिर्च डाल देंगे। लाल मिर्च को हम थोड़ा सा पका लेंगे ऐसे। इसके बाद हम गैस को बंद करके थोड़ा सा घी को ठंडा कर लेंगे। आप चाहिए तो इस तड़के को ऐसे ही लगा दें, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा कलरफुल चाहिए ना तो आप इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच ऐसे लाल मिर्च पाउडर डाल के ऐसे मिला दें। लाल मिर्च पाउडर डालते वक्त ध्यान रखें कि घी जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो जल जाएगा। और इसके बाद इस खिचड़ी के ऊपर हम ये तड़का डाल देंगे। तड़का इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको ये मसाला वाली खिचड़ी बनानी है तो आप तड़का डालें, नहीं तो आप प्लेन ऐसे हेल्दी खिचड़ी बना के खा सकते हैं। तो ये हमारी सुपर टेस्टी masala khichdi बन के तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद अगर पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।